हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम 2020 के नोबेल पुरस्कार देखेंगे, जो कि आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसलिए वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले नोबेल पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए जो नोबेल पुरस्कार है यह नोबेल फाउंडेशन द्वारा स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। तो आपको याद रखना है कि नोबेल पुरस्कार नोबेल फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। किसकी याद में दिया जाता है? तो स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है। देखिए बात करें इनकी शुरुआत कब हुई थी, यानी कि पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे, तो 1901 में दिए गए थे। तो कई बार पूछा जाता है, ये डेट आपको याद रखनी है 1901 में। देखिए बात करें जो नोबेल पुरस्कार है यह कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं, तो ये छः क्षेत्रों में दिए जाते हैं। छः क्षेत्र कौन कौन से पूछ लिए जाते हैं, तो शांति के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, भौतिकी में, रसायन में, चिकित्सा में और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। इन छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। देखिए बात करें नोबेल पुरस्कार में प्रशस्ति पत्र के साथ 10 लाख डॉलर की राशि भी दी जाती है। अब इसमें ये जो राशि दी जाती है ये चेंज होती रहती है, यानी घटती बढ़ती रहती है, तो आपको ध्यान रखनी है। देखिए बात करें शांति के क्षेत्र को छोड़कर सभी क्षेत्र में ये जो नोबेल पुरस्कार है स्वीडन द्वारा दिया जाता है, लेकिन शांति के क्षेत्र में यह पुरस्कार नॉर्वे द्वारा दिया जाता है। तो आपको याद रखना है कि पांच क्षेत्रों में तो इस पुरस्कार को स्वीडन देता है, लेकिन जो शांति के क्षेत्र में दिया जाता है ये नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। नोट कर लीजिए। देखिए आगे बात करें, मैं आपको बता चुका हूँ कि छः क्षेत्रों में दिया जाता है नोबेल पुरस्कार। अब देखिए इनकी घोषणा हर बार हर साल अक्टूबर में की जाती है, लेकिन दिए कब जाते हैं ये, तो अल्फ्रेड नोबेल की पुण्यतिथि पर यानी कि 10 दिसंबर को दिए जाते हैं। कहाँ पर? स्टॉकहोम में, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए 2020 के नोबेल पुरस्कार की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें रसायन के क्षेत्र में, यानी कि केमिस्ट्री के क्षेत्र में। तो देखिए रसायन के क्षेत्र में वर्ष 2020 के लिए नोबेल पुरस्कार दो महिलाओं को दिया गया है। अब दो महिलाएं कौन-कौन सी हैं, तो देखिए एक तो फ्रांस की वैज्ञानिक है जिनका नाम है इमानुएले शारपेंटियर, दूसरी है अमेरिका की जिनका नाम है जेनिफर डाउडना। तो आपको याद रखना है दोनों के नाम। अब देखिए इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया, तो जीनोम एडिटिंग की एक पद्धति विकसित करने के लिए इन्हें 2020 का रसायन के क्षेत्र में यह पुरस्कार यानी कि नोबेल पुरस्कार दिया गया है, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। बात करें फिजिक्स की यानी कि भौतिकी के क्षेत्र में, तो देखिए इसमें ब्लैक होल संबंधी खोज के लिए तीन वैज्ञानिकों को 2020 का भौतिकी के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला है। अब देखिए इन तीन के नाम क्या है, तो पहले हैं ब्रिटेन के जिनका नाम है रोजर पेनरोज, तो इन्हें ब्लैक होल संबंधी खोज के लिए दिया गया। दूसरे हैं जर्मनी के जिनका नाम है रेनहार्ड जेनजेल, और तीसरी हैं अमेरिका की जिनका नाम है एंड्रिया घेज। इन दोनों को आकाशगंगा के केंद्र में सुपर मैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए यह प्रतिष्ठित पुरस्कार मिला है। अब देखिए इसमें जो रोजर पेनरोज हैं इन्हें इस पुरस्कार का आधा हिस्सा मिलेगा अकेलों को, जबकि बचा हुआ आधा हिस्सा रेनहार्ड जेनजेल और एंड्रिया घेज को मिलेगा, याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं।
अब बात करें चिकित्सा के क्षेत्र में यानी कि मेडिसिन के क्षेत्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो देखिए 2020 में इस बार चिकित्सा के क्षेत्र में तीन वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार मिला है, जिसमें कि दो वैज्ञानिक अमेरिका के हैं जिनके नाम है हार्वे जे अल्टर और दूसरे हैं चार्ल्स एम राइस, और तीसरे वैज्ञानिक हैं ब्रिटेन के जिनका नाम है माइकल हफ्टन। तो आपको याद रखना है इन तीनों को ही संयुक्त रूप से 2020 का चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। अब देखिए इन्हें क्यों मिला, तो इन तीनों को हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए यह पुरस्कार दिया गया। तो आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। बात करें साहित्य की यानी कि लिटरेचर के क्षेत्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो देखिए साहित्य के लिए इस साल का नोबेल पुरस्कार अमेरिकी कवयित्री लुइस गिलिक को दिया गया है। तो आपको याद रखना है कि साहित्य के क्षेत्र में किसे दिया गया, तो अमेरिकी कवयित्री है जिनका नाम है लुइस गिलिक। लुइस गिलिक को 2020 का साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला है। अब देखिए क्यों मिला, तो देखिए अमेरिकी साहित्यकार लुइस गिलिक को यह पुरस्कार उनकी शानदार काव्य शैली के लिए दिया गया है, जो व्यक्तिगत अस्तित्व को वैश्विक पहचान दिलाती है। तो आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए बात करें शांति के क्षेत्र में, तो देखिए शांति यानी पीस के क्षेत्र में 2020 का नोबेल पुरस्कार है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी कि डब्ल्यू एफ पी को दिया गया है। तो आपको याद रखना है कि 2020 का शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी कि हिंदी में कहेंगे विश्व खाद्य कार्यक्रम को दिया गया। अब देखिए क्यों दिया गया, क्योंकि देखिए दुनिया भर में भूखमरी से लड़ाई करने के लिए इस संस्था को 2020 का शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। और देखिए यूएन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के अनुसार दुनिया के करीब अट्ठासी देशों में वो सालाना करीब नौ करोड़ सत्रह लाख लोगों की मदद करते हैं। तो इसलिए 2020 का शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है। अब देखिए ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है यानी कि विश्व खाद्य कार्यक्रम है, तो यह संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा मानवीय संगठन भूख और खाद्य पर केंद्रित है। अब देखिए बात करें इसकी स्थापना की, तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की स्थापना 1961 में हुई थी और इसका मुख्यालय रोम इटली में स्थित है। याद रखना है। चलिए अब बात करें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, तो देखिए अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में इस बार यानी कि 2020 का नोबेल पुरस्कार संयुक्त रूप से दो अमेरिकी अर्थशास्त्रियों को दिया गया है। अब इनके नाम क्या है आपको याद रखना है। देखिए पॉल रॉबर्ट मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन, ये दोनों ही अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं जिन्हें कि 2020 का इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है। तो आपको याद रखना है। अब देखिए इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया, तो देखिए नीलामी के सिद्धांत और नए नीलामी प्रारूपों के आविष्कारों के सुधार के लिए इन्हें यह सम्मान दिया गया है। तो आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये तो थे छः क्षेत्रों के नोबेल पुरस्कार जो मैंने आपको बताए। अब कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में देख लेते हैं जिससे कि आप अपना रिवीजन कर सकते हैं।
तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो देखिए आप इनका प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी, यानी कि पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे, तो जल्दी से इसका आंसर बताइएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 1901 में। 1901 में सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार दिए गए थे, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता है? तो देखिए ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं। तो इसका आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार किसी क्षेत्र में एक वर्ष में कितने व्यक्तियों को दिया जा सकता है? तो इसका आंसर जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, तीन व्यक्तियों को। तो देखिए प्रत्येक वर्ष जो नोबेल पुरस्कार दिया जाता है तो यह किसी एक क्षेत्र में अधिकतम तीन व्यक्तियों को दिया जा सकता है, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? तो देखिए आप सभी जानते हैं, मैंने आपको पहले बता भी दिया है कि जो अल्फ्रेड नोबेल थे ये स्वीडन के महान वैज्ञानिक थे। इन्हीं की याद में, यानी कि इन्हीं की स्मृति में, इन्हीं की पुण्यतिथि पर 10 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। तो इन्होंने किसका आविष्कार किया था? तो इन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार 2020 शांति के क्षेत्र में किसे दिया गया है? तो देखिए 2020 का शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, डब्ल्यू एफ पी को, यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को 2020 का शांति के क्षेत्र का नोबेल। साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2020 किसे दिया गया है? तो देखिए 2020 का साहित्य के क्षेत्र में यानी कि लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो लुइस गिलिक को मिला है। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लुइस गिलिक को। देखिए लुइस गिलिक ये अमेरिकी कवयित्री हैं जिन्हें 2020 का साहित्य के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार है मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन है, रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2020 किन दो महिलाओं को दिया गया? तो देखिए 2020 में केमिस्ट्री यानी कि रसायन के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार इस बार दो महिलाओं को संयुक्त रूप से दिया गया है। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों, यानी कि इमानुएले शारपेंटियर जो कि फ्रांस की हैं और जेनिफर डाउडना ये अमेरिका की हैं। इन दोनों को ही 2020 का केमिस्ट्री के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार मिला है, तो आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और अपने स्टडी ग्रुप में ज़रूर शेयर करना। साथ ही अगर आपने हमारे पहले के सभी वीडियो टॉपिक बाई 2020 के नहीं देखे हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में playlist.